subscribe करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएँ लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों, कभी ऐसा हुआ होगा आपको या आपके किसी पहचान वाले को ज़्यादा चोट लग गई हो और डॉक्टर ने उस जगह पे टाँके लगाने की सलाह दी हो, तो उस समय आपके मन में एक ज़रूर सवाल आया होगा कि हमारे शरीर में जब चोट लगती है और डॉक्टर टाँके लगाते हैं तो कौन सी सुई तथा कौन सा धागा प्रयोग में लेते हैं। तो आपके इसी सवाल का जवाब इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। हम जानेंगे कि शरीर पे जो टाँके लगाए जाते हैं उसमें कौन सी needle तथा कौन से धागे प्रयोग लिए जाते हैं, कितने प्रकार के होते हैं, मेडिकल स्टोर पे आपको किस नाम से मिल जाते हैं, साथ ही किस अंग में कौन सा धागा कितने नंबर का धागा लगाया जाता है और यदि किसी व्यक्ति को स्टिचेस लगे हैं तो कितने दिनों के बाद उसको खोलना होता है। और एक विशेष बात जो ज़्यादातर पूछी जाती है, टाँके लगने के बाद क्या-क्या सावधानी रखनी होती है, ये बातें और इसके अलावा भी कई अन्य महत्वपूर्ण बातें हम इस वीडियो में जानेंगे। इस वीडियो को अंत तक देखें। साथ ही दोस्तों, मेरा एक निवेदन आपसे, आप में से सत्तर प्रतिशत लोग मेरा रे-, वीडियो रेगुलर देखते हैं लेकिन चैनल को subscribe नहीं करते, तो चैनल को subscribe करें, साथ ही बेल आइकन दबाएं जिससे कि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके और मेरे सभी वीडियो आप देख सकें। मैं हूं आपका होस्ट मोहित दाधीच और आप देखें अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज भी कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। जिस धागे का प्रयोग स्किन पर तथा मसल्स पर टाँके लगाने के लिए किया जाता है उसे हम surgical suture के नाम से जानते हैं। इसकी अगर प्रॉपर डेफिनेशन की बात करें तो surgical suture एक मेडिकल डिवाइस है जो इंजुरी होने पर, सर्जरी होने पर लगे हुए कट पे जो टिश्यूज़ है, जो मसल्स है, उनको होल्ड करने के लिए तथा जोड़ने के लिए प्रयोग लिया जाता है। जो surgical suture होते हैं इसके दो पार्ट होते हैं। पहला पार्ट होता है needle, जो आगे का पार्ट होता है, और पीछे के पार्ट को हम suture कहते हैं, धागा कहते हैं। पहले हम needle की पूरी डिटेल जान लेते हैं। needle क्या होती है, कितने प्रकार की होती है। सामान्यतः needle रीयूजेबल तथा सिंगल यूज दो प्रकार की होती है। अगर रीयूजेबल needle की बात करें तो ये कर्व्ड needle होती है, मुड़ी हुई needle होती है, जिसके पीछे एक होल होता है जिसे हम needle आई कहते हैं, और इसमें आवश्यकता अनुसार लंबाई का धागा डाला जाता है। और इसका सबसे बड़ा फायदा है कि जब टाँके लगाए जाते हैं तो धागे को ज्वाइंट करने की आवश्यकता नहीं। जो दूसरे प्रकार की needle होती है वो होती है सिंगल यूज needle. इसे फर्दर चार भागों में बांटा गया है। जो इसकी needle का पॉइंट है उसके अकॉर्डिंग पहले प्रकार की needle है टेपर पॉइंट needle. इसका पॉइंट ब्लंट होता है जो कि सॉफ्ट tissue में टाँके लगाने के लिए प्रयोग लाई जाती है। अगला जो प्रकार है वह है रिवर्स कटिंग needle. इसका जो पॉइंट है काफ़ी शार्प होता है और इसका जो सिंबल है उल्टा त्रिभुज ट्रायंगल है और इसे ज़्यादातर स्किन पे टाँके लगाने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। तीसरा जो प्रकार है वो है कन्वेंशनल कटिंग needle. इसके पॉइंट इतना शार्प होता है यदि स्किन पे लगा के खींचा जाए तो स्किन भी कट जाती है। इसका प्रयोग हार्ड टिश्यूज़ में स्टिचेस लगाने के लिए किया जाता है। और जो लास्ट प्रकार है वो है टेपर कटिंग needle.
इससे कैल्सिफाइड टिश्यू पे स्टिचेस लगाने के लिए प्रयोग लेते हैं। ज़्यादातर जब हार्ट सर्जरी होती है उसी समय इसका प्रयोग लिया जाता है। तो ये अलग अलग प्रकार की needle थी और ये जो needle होती है इसके पीछे धागा लगा हुआ होता है, उसकी सहायता से ही स्किन होल्ड होती है। यह धागा किस मटेरियल का बना होता है, कितने टाइप के होते हैं, किस किस नंबर का धागा किस पार्ट में काम लिया जाता है, साथ ही कितने दिनों के बाद खोला जाता है, ये सभी बातें हम आगे के पार्ट में जान लेते हैं। अगर suture की बात की जाए तो धागा है ये इसे मुख्यतः दो भागों में बांटा गया है, absorbable तथा non-absorbable. Absorbable suture में Vicryl, Monocryl, catgut, plain surgical gut, ये चार प्रकार के धागे होते हैं, ये सभी absorbable है। और non-absorbable में नाइलॉन, प्रोलिन, सिल्क, नोवोफिल तथा स्टेनलेस स्टील का धागा, ये non-absorbable में है। जो absorbable suture से इन सभी का प्रयोग जो इनर tissue होते हैं, आंतरिक जो मसल्स होते हैं उनमें लगाया जाता है और यह मसल्स में लगाने के 15 दिन से लगाकर 6 महीने के बीच में एब्जॉर्ब हो जाते हैं, इनको वापस खोलने की आवश्यकता नहीं होती। और जो दूसरे non-absorbable suture से इन्हें अपर स्किन जो आउटर स्किन है वहाँ पे लगाया जाता है और इन्हें प्रॉपर पक जाने के बाद खोलने की आवश्यकता होती है। कौन से धागे को कितने दिनों के बाद में खोला जाता है, साथ ही हमें किस body part में कौन से नंबर का धागा लगाना चाहिए, इसकी हम डिटेल जान ले रहे हैं। जैसे कि आप स्लाइड पे देख पा रहे हैं, आपको तीन पार्ट दिख रहे हैं। यहाँ पे पहला है बॉडी का पार्ट नेम, दूसरा है sutures के नंबर और तथा तीसरा है इसका रिमूवलिंग टाइम, कितने दिनों के बाद खोलना है। सबसे पहले है स्कैल्प। यदि स्कैल्प में किसी को चोट लगी है तो धागे की साइज रहेगी चार जीरो या पाँच जीरो। इस धागे से स्टिचेस लेंगे और धागा लगाने के पाँच या आठ दिनों के बाद उसको खोला जाता है। अगला जो पार्ट है वो है फेस। अगर चेहरे पे लगाते हैं पाँच जीरो या छः जीरो नंबर का धागा लेंगे और उस धागे को पाँच या तीन से पाँच दिनों में खोलेंगे। चेस्ट या एब्डोमिनल पे यदि स्टिचेस लगाने हैं तो उसके लिए तीन जीरो या चार जीरो नंबर का धागा लेंगे जो सात से दस दिनों के बाद खोला जाता है। पीठ में अगर लगाना है वहाँ पे भी तीन जीरो चार जीरो नंबर का धागा लिया जाएगा और इसे बारह दिन या चौदह दिन के बाद में खोला जाता है। साथ ही हाथ में अगर टाँका लगाना है तो चार जीरो पाँच जीरो नंबर का धागा लिया जाएगा और आठ से दस दिनों के बाद में खोलने की सलाह दी जाती है। अगला body part है लेग्स। पाँव में तीन जीरो चार जीरो नंबर का धागा प्रयोग लिया जाता है और आठ से बारह दिनों के बाद इसको खोलते हैं। और यदि किसी व्यक्ति को फुट में स्टिचेस लगाने हो तो वहाँ पे भी तीन जीरो चार जीरो नंबर का धागा लिया जाएगा और यहाँ पे दस दिन से बारह दिन के बाद खोला जाएगा। और कोई व्यक्ति है जिसको जॉइंट्स में किसी प्रकार का कट लगा है और वहाँ पे टाँके लगाने हैं तो तीन जीरो पाँच जीरो नंबर का धागा लिया जाता है और दस से चौदह दिन के बाद में वो टाँके खोले जाते हैं। यहाँ पे आपने देखा होगा जो मिडल में नंबर लिखे हैं धागे के, इन धागों के नंबर से ही आप मेडिकल स्टोर पर इन धागों को खरीद सकते हैं। जैसे यदि किसी व्यक्ति के हाथ में चोट लगी और वहाँ पे स्टिचेस लगाने हैं तो उस समय डॉक्टर आपको तीन जीरो या चार जीरो नंबर का सिल्क लाने के लिए कहते हैं, क्योंकि सिल्क आउटर स्किन पे लगाया जाता है, non-absorbable suture होता है, उसको वापस रिमूव भी किया जाता है। तो इस तरह से मेडिकल स्टोर पर भी आप इस धागे को खरीद सकते हैं। जो धागे के नंबर है जीरो से लेकर ग्यारह तक अलग-अलग होते हैं। जैसे नंबरिंग बढ़ती जाती है धागे की जो मोटाई है कम होती जाती है। जो आठ नंबर के बाद के धागे उनको आप डायरेक्ट आंखों से नहीं देख सकते, उसमें आपको मैग्नीफाई ग्लास की आवश्यकता होती है। और जो बड़े ऑपरेशन होते हैं उस समय दस या ग्यारह नंबर के धागे ही प्रयोग लिए जाते हैं। और अगर सामान्यतः बात की जाए इन धागों को लगाने के बाद कितने दिनों के बाद खोला जाता है, तो एवरेज इसका जो टाइम होता है वो होता है सात दिनों के बाद में। इसीलिए जब किसी व्यक्ति को टाँके लगाए जाते हैं तो सात दिनों के बाद उसको बुलाया जाता है। अगर टाँके प्रॉपर पक गए तो टाँकों को खोल दिया जाता है। फिर भी अगर किसी प्रकार की पस रह गई हो, कुछ नमी रह गई हो, तो दो चार दिन एंटीबायोटिक मेडिसिन देके उसको पाँच दिन के बाद वापस बुलाया जाता है और फिर उसे खोला जाता है। अब सबसे बड़ा सवाल आता है, टाँके लगने के बाद किस प्रकार की सावधानी रखनी होती है, और ये ज़्यादातर मरीजों द्वारा पूछे जाने वाला सवाल है। जब किसी व्यक्ति को टाँके लग जाते हैं तो उस पर किसी भी प्रकार की क्रीम या ऑइंटमेंट का प्रयोग नहीं करना होता है जब तक कि आपको डॉक्टर ऐसा करने के लिए नहीं कहे। साथ ही उस पर सामान्यतः स्प्रिट लगा के बैंडेज की जाती है जिससे कि कोई इन्फेक्शन नहीं हो। साथ ही जब ये टाँके लगे हों उसके या दो या तीन दिन के बाद में टाँकों पर एक ब्लैक कलर की पपड़ी टाइप जम जाती है तो उसके आप बिल्कुल नहीं उतारे, उसे पड़ी रहने दें। साथ ही टाँकों जिस जगह पे टाँके लगे वहाँ पे रब नहीं करें, रगड़े नहीं, स्क्रब नहीं करें। और एक चीज़ कर सकते हैं, जब आप स्नान करते हैं या बिना स्नान करे भी आप जिस जगह पे टाँके लगें हल्के गुनगुने पानी से उस जगह को साफ कर लें और उसके बाद में उसे अच्छी तरह से ड्राई कर लें, सुखा लें। ये आप कर सकते हैं जिससे कि टाँकों में इन्फेक्शन होने के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। ये सावधानियाँ आपको रखनी है जब आपको टाँके लगते हैं। इसी के साथ पूरी इन्फॉर्मेशन मैंने सूचर्स के बारे में बता दी है। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।